विश्वक के सभी मेरे साथियों को रजरित नंबेडकर की ओर से जैभीम नमबुद्धा है दा अंटोर नंबेडकर के बारवे भाग में आप सभी लोगों का स्वागत है डाक्टर बावासाबंबेडकर 26 नवंबर 1950 को भारत को सविधान देकर अपने घर पर दिल्ली के अलिपुर रोड के बंगले पर आ गए बावासाबंबेडकर जी की एक आराम खुरसी हुआ करती थी रोलिंग चेर उसके उपर बावासाबंबेडकर बैठ है अपनी आखे बन कर ली और थोड़ी ही दहर में बावासाबंबेडकर जी के आखों से आसु भेने लग गए बगल में डॉक्टर बावासाबंबेडकर जी के सच्चीव शंकरान शास्त्री खड़े थे शास्त्री जी ने देखा कि बावासाबंबेडकर रो रहे है अब बावासाब को कैसे उठाऊं और कैसे पूछू कि आप क्यों रो रहे हो शंकरान शास्त्री जी ने एक युक्ति की बावासाबंबेडकर जी के पैरों के यहां बैठ है और पैर दबाते दबाते बावासाब से सवाल किया बाबा साब अभी आप इस देश को एक अच्छा सविधान देकर आए हो एक अच्छी वेवस्ता देकर आए हो किस बात का दुख है आपको आप क्यों रो रहे हो बाबा साब ने आखे खोली और शास्त्री से कहा कि शास्त्री ही मैं मेरे जीवन के सफर को याद कर रहा था और इस सफर को याद करते करते मुझे मेरा बच्चा याद आ गया मेरा सबसे प्यारा बेटा राजरतन मुझे याद आ गया आडाई साल की उमर में इसे डबल लिमूनिया हो गया था उस समय डॉक्टर बाबा सब अमबेडकर जी की आर्थिक हलात कुछ अच्छी नहीं थी बाबा सब अमबेडकर उस समय वकीली क्या करते थे और ऐसे हलातों में बाबा सब अमबेडकर जी का ये बेटा इसे डबल निमोनिया हो गया था जुलाई 1926 में इसे डबल निमोनिया हो गया था और बाबा साब अमबेड कर हाई कोर्ट में एक केस के संदर्ब में गए थे माता रमाई ने देखा कि राजरतन का भुकार बढ़ते जा रहा है माता रमाई ने बाबा साब के कारेकरता से कहा कि बाबा साब जहां कई पर भी हो उन्हें तुरंत घर लेकर आओ ये कारेकरता हाई कोर्ट पहुचा और हाई कोर्ट पहुचने पर बाबा साब को संदेशा दिया कि बाबा साब आपको तुरंत घर भुलाया है बाबा साब अपना सारा काम छोड़कर बाबा साब को पता चला क्या हुआ होगा बाबा साब ने उसी हाई कोट के दरवाजे से उसी हाई कोट के प्रांगण से तांगा किया और बाबा साब जिस चाली में रहा करते थे उस चाली के सामने आकर ये तांगा रुका दस बाई दस का बाबा साहब का मकान हुआ करता था, बाबा साहब ने जैसे ही इस मकान में प्रवेश किया, अपने बच्चे को अपने गोद में लिया, गोद में बाबा साब अंबेड कर इस राजरतन को लेकर उसको खिला रहे थे, और बाबा साब अंबेड कर जी की ही गोद में इस राजरत्ना ने प्रांट त्याक कर दिया उस समय बाबा साब इतना फूट फूट कर रो रहे थे दिवार पर सर पटक पटक कर डॉक्टर बाबा साब अमबेड कर रो रहे थे पूरे कार्य करता पूरे चाली के लोग बाबा साब को देख रहे थे एक बच्चे की तरह बाबा साहब रो रहे थे बाबा साहब को कैसे शांद किया जाए बाबा साहब का बच्पन का दोस्त मालू आगे आया बाबा साहब को बहुत परिश्रम के बाद बाबा साहब को शांद किया शांद करने के बाद एक कारेकरता ने बाबा साहब से सवाल किया कि बाबा साहब नाकि हम राजरतन का अंतविदी कर सके। बाबा साब के कानों पर जैसे ही ये शब्द पड़े, शांत हुए बाबा साब फिर से फूट-फूट कर रोने लग गये। बगल में माता रमाई खड़ी थी। माता रमाई को पता चल गया कि इस रोने की वज़े कुछ और है। माता रमाई को पता चला कि बाबा साब अंबेडकर की जेब में नहे कपड़े छड़ो। कफन लाने तक के पैसे बाबा साब के पास नहीं है। माता रमाई ने बदन पर की साड़ी फाड़ी और उस राजरत्न के शरीर पर कफन के तोर पर डाली ये बात डॉक्टर बावा साब अंबेड करजी को 26 नवेंबर 1950 को भारत को सविधान देने के बाद याद आ गई बावा साब शास्त्री से कहते कि शास्त्री एक समय था कि मेरा बेटा मेरा बच्चा राजरत्न इस जहां से जाते समय मैं उसके शरीर पर कफन तक डाल नहीं सका मेरा बच्चा बिना कफन के इस जहां से चला गया लेकिन आज मैंने इस देश को सविधान निर्वान करके दिया है और एक ऐसी व्यवस्ता मैंने इस देश में कायम कर दी गई है इस देश में ऐसी व्यवस्ता मैंने कायम कर दी है कि मेरा आने वाला हर एक राजरतन चाहे वो हिंदूओं का हो चाहे वो मुस्लिम हो चाहे वो कृष्चन हो चाहे वो जैन हो चाहे वो बौध हो इस देश में पैदा होने वाला हर एक राजरतन ये सूट बूट टाय कोट मे जनम लेगा ऐसी वेवस्ता मैंने इस देश को दे दी है और बाबा सहब ने ये बात 26 Critical 26 नवइंभर í99 को सविधान देने के बाद कही और बाबा सहब का सविधान इस देश में सभी लोगों को सभी वर्ग के लोगों को सभी जाती सभी धर्म के लोगों को अपनी प्रगती करने का एक मुका देती है और सूट बूट टाइ कोट में लाने की विवस्ता करती है ये बाबा साब अंबेटकर जी का सविधान देने के बाद बाबा साब को ये बात बाबा साब ने शंक्राइन शास्तिर से कही आप लोगों ने मुझे सुना उसके लिए आभार धन्यवाद जै भीम जै भारत जै बुन्त